नमस्कार। 4 जनवरी को पूरी दुनिया में विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। ब्रेल लिपि के आविष्कारक लुई ब्रेल का 4 जनवरी के दिन ही जन्म हुआ था और लुई ब्रेल ने नेत्रहीनों के लिए वरदान मानी जाने वाली इस ब्रेल लिपि का आविष्कार किया था। लेकिन इस आविष्कार की प्रेरणा लुई ब्रेल ने कहाँ से हासिल की? आखिर कौन सी परिस्थितियों ने उन्हें विवश किया कि वो ब्रेल लिपि का आविष्कार कर सके? कहते हैं ना कि आवश्यकताएँ आविष्कार की जननी हुआ करती हैं। तो आज हम जानेंगे उस अनकही कहानी के बारे में जिसकी वजह से लुई ब्रेल ने ब्रेल लिपि का आविष्कार किया। जानेंगे उनके संघर्षों की कहानी को, उनकी ज़िंदगी की उस अनूठे दास्तां को जो आज लाखों करोड़ों युवाओं के लिए और युगों युगों तक एक नज़ीर पेश करती रहेगी। तो आइए सुनते हैं वो कहानी। स्कूल की तरफ से पेरिस शहर का भ्रमण करने निकला दस साल का वह बच्चा अपने दूसरे साथियों की तरह एक लंबी रस्सी पकड़कर चल रहा था। रस्सी का एक छोर स्कूल के पादरी प्रिंसिपल और दूसरा चपरासी के हाथ में तना हुआ था और बच्चों के अगल-बगल शिक्षकों का घेरा था। जाहिर सी बात थी, ये बच्चे अंधे थे जो देख नहीं पाते। बेचारे ईश्वर ने इनके साथ कितनी नाइंसाफ़ी की है। बगल से गुजरती एक बूढ़ी महिला की करुणा भरी आवाज़ सुनकर वह बच्चा फफक कर रो पड़ा। रोने वाला वह बच्चा कोई और नहीं, लुई ब्रेल था। उसके ठीक पीछे चल रहे सहपाठी गनरियल ने उसे ढांढस देते हुए कहा, रो मत लुई ब्रेल, हम अंधे सही पर इतने बेचारे भी नहीं हैं। हाथ का हुनर सीखने पर चर्च के बाहर भीख मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यह बात आज से लगभग दो शताब्दी पुरानी है, जब नेत्रहीन होने का मतलब जानवरों की तरह हल या गाड़ी जुतना या भिखारी की ज़िंदगी बिताना होता था। यही दुर्भाग्य फ्रांस के छोटे से कस्बे कुपटवे में रहने वाले नन्हे लुई ब्रेल पर टूट पड़ा था। तीन साल की उम्र में पिता साइमन ब्रेल के चमड़े के कारखाने में खेलते हुए लुई की आंखों में सूजा घुस गया। दोनों आंखों में फैले संक्रमण से उसकी देखने की क्षमता धीरे धीरे जाती रही। छड़ी से रास्ता टटोलते हुए नन्हा लुई चर्च में जाकर बैठता और बूढ़े पादरी से तमाम किस्से सुनता। पादरी की सिफारिश पर उसे कस्बे के स्कूल में दाखिला भी मिल गया, लेकिन जब हाजिरी के बाद शिक्षक ने बच्चे से कहा कि कविता की किताब का पन्ना नंबर चार खोलो और सब साथ में पढ़ना शुरू करो, तो लुई का दिल बैठ गया। वह पन्ने पर अंगुलियां फिर रहा था, लेकिन वहाँ उसे अपने आंसुओं के सिवा कुछ और नहीं मिल रहा था।
परिवार और पादरी की कोशिशें रंग लाई और काफ़ी मुश्किलों के बाद लुई को फ्रांस के एक इकलौते अंध विद्यालय में दाखिला तो मिल गया। Royal Institute for the Blind नामक यह स्कूल राजधानी पेरिस में था। लगभग सौ अंधे बच्चों के साथ वह स्कूल की वर्कशॉप में बुनाई और चमड़ा सीने का काम सीखने लगा। तेज़ी से हाथ का हुनर सीखने के बावजूद लुई का मन उदास रहता था। वह पढ़ना चाहता था उस स्कूल के बच्चों की तरह जहाँ उसके आंसुओं ने किताबों की स्याही को धुंधला कर दिया था। ऐसा नहीं था कि तब तक नेत्रहीनों के लिए पुस्तकें बनाने की कोशिशें नहीं हुई थी, पर वे इतने बेढब प्रयास थे कि उनका होना या न होना बराबर ही था। तब लकड़ी के बड़े गुटकों को मोम आदि से मोटे मोटे अक्षर बनाए जाते थे। नतीजतन किताब के एक पन्ने पर बहुत मुश्किल से तीन या चार शब्द आ पाते थे। और सबसे बड़ी बात, इनका अधिक संख्या में प्रकाशन लगभग असंभव था। और होता भी तो बेचारा कहलाने वाले नेत्रहीनों के लिए इतना सिरदर्द कौन मोल लेता। खैर, लुई ब्रेल किसी और ही मिट्टी का बना हुआ था। एक दिन चमड़े पर काम करते हुए उसने सूजे से कुछ छेद बनाए। इन छेदों का एक खास पैटर्न था। दरअसल लुई ने यह पैटर्न एक खुफिया फौजी लिपि से प्रेरित होकर बनाना शुरू किया था। इस पद्धति में फौजियों को रात के अंधेरे में छू कर पढ़ सकने के लिए उभरे हुए संकेतों का प्रयोग समझना होता था। प्रत्येक शब्द के लिए कागज़ की पट्टी पर उभरा संकेत होता था, जो पढ़े लिखे फौजियों के लिए तो ठीक था, पर उन नेत्रहीनों के लिए बेमतलब ही था जिन्होंने अक्षर ज्ञान तक न प्राप्त किया हो। चमड़े में सूजे से छेद करते हुए लुई के दिमाग में एक असाधारण सा विचार आया, जो दुनिया भर के नेत्रहीनों के जीवन में एक असाधारण क्रांति लाने वाला आविष्कार बन गया। उसने सोचा कि अगर अक्षरों के लिए अलग अलग उभरे हुए बिंदु संकेत बनाए जा सकते हैं तो हर शब्द के लिए अलग से संकेत बनाने की आवश्यकता नहीं रह जाएगी। यानी कि सामान्य बच्चों की तरह नेत्रहीन बच्चे भी इन अक्षरों को जोड़कर पढ़ सकेंगे, शब्द बना सकेंगे और उनके जीवन में रोशनी होगी, ज्ञान की रोशनी होगी। अलग अलग शब्दों के लिए अलग अलग संकेत याद करने और समझने की ज़रूरत उन्हें नहीं रह जाएगी। खुशी से कांपते हुए लुई ने दस मोटे कागजों की गड्डी बनाई और सूजे से छेद करना शुरू कर दिया। बात की बात में वर्णमाला के 26 बिंदु संकेतों की 10 प्रतियाँ तैयार हो गईं और शाम तक इनकी संख्या 100 पहुँच गई। स्कूल के सभी साथियों के लिए लुई ब्रेल की वर्णमाला तैयार हो चुकी थी। जिस सूजे ने कभी उसकी रोशनी छीन ली थी, अब वहीं ब्रेल लिपि के रूप में दुनिया भर के नेत्रहीनों के जीवन में प्रकाश का उपकरण साबित होने जा रहा था।
पंद्रह साल के उस लड़के ने अपने जीवन से वह चमत्कार कर दिया कि मात्र उन्नीस साल की उम्र में उसे अपने ही स्कूल में शिक्षक बनने का सम्मान मिला और ब्रेल लिपि की वजह से नेत्रहीन न केवल पढ़ने बल्कि लिख सकने में भी सक्षम हो सके। कहते हैं ना कि जब टूटने लगे हौसला तो बस ये याद रखना, जब टूटने लगे हौसला तो बस ये याद रखना, बिना मेहनत के हासिल तख्तो ताज नहीं होता। जब टूटने लगे हौसला तो बस ये याद रखना कि बिना मेहनत के हासिल तख्तो ताज नहीं होता, और ढूंढ लेना अंधेरे में मंजिल अपनी, ढूंढ लेना अंधेरे में मंजिल अपनी, क्योंकि जुगनू कभी रोशनी का मोहताज नहीं होता। एक बार अगर आपने ठान लिया कि आपको ज़िंदगी में कुछ करना है तो लुई ब्रेल इसके बड़े उदाहरण के रूप में आपके सामने हैं। हम सब उनसे सीख सकते हैं। हम सबको चाहिए कि हम बहुत सारा सम्मान और शुक्राना न सिर्फ लुई ब्रेल के प्रति बल्कि अपने आसपास जो भी नेत्रहीन लोग हमें दिखाई देते हैं उनके प्रति हम सम्मान, श्रद्धा, प्यार की भावना प्रदर्शित करें, क्योंकि वे भी हमारी और आपकी तरह इंसान हैं, नागरिक हैं। ये बात और है कि प्रकृति ने या किसी गहरी दुर्घटना की साजिशों ने उनकी आँखों की रोशनी छीन ली है, लेकिन आँखों की रोशनी छीनने का मतलब ये नहीं हुआ कि हम सब उनकी ज़िंदगी की रोशनी उन्हें ना दें। हम सब उन्हें प्यार, मोहब्बत, जज्बातों की दुनिया से सराबोर रखें और उनसे प्रेरित होते।